हेलो स्टूडेंट्स, मैं Mrs Dean Lalbagh girls inter college से और यहाँ मैं वेलकम करती हूँ अपने क्लास टेंथ के बच्चों का Lalbagh Girl's Inter College की यूट्यूब चैनल पर। बच्चों, हमारा चैप्टर गणित में चल रहा था द्विघात समीकरण। हमने द्विघात समीकरण को हल करना शुरू कर दिया था, जिसमें से पहली विधि थी कि किसी भी द्विघात समीकरण को किस तरीके से गुणनखंड विधि के द्वारा हल करते हैं। आज बच्चों हम लोग द्विघात समीकरण का हल करेंगे, लेकिन पूर्ण वर्ग बना करके। तो बच्चों चले आज हम पूर्ण वर्ग के द्वारा द्विघात समीकरण का हल करना शुरू करते हैं।
तो स्टूडेंट्स शुरू करते हैं पूर्ण वर्ग बनाकर समीकरण का हल निकालना। आपको जब बोला जाएगा कि पूर्ण वर्ग बना के करना है तो आपको पूर्ण ही वर्ग बनाना होगा, जबकि बच्चों को जो इजी लगता है वो गुणनखंड मेथड लगता है, लेकिन जब बोला जाएगा तो आपको उसी तरीके से करना पड़ेगा। इसलिए हमें ये विधि भी सीखना हमारे लिए क्या है, अति आवश्यक है। आप यदि ध्यान दें तो पूर्ण वर्ग का मतलब होता है या तो a प्लस बी का होल स्क्वायर या a माइनस बी का होल स्क्वायर, जो भी ये समीकरण है। यदि आप देखें तो a square plus two a b plus b square या a square plus two a b minus b square जो भी है, इसी तरीके के दोनों बनेंगे। तो अब ये आप इनको फोकस करें तो हमें कुछ नहीं, सबसे पहले वाला पद हम उठाएंगे हमेशा, ना आगे का देखिए ना पीछे का देखिए। तो फोर एक्स का जब हमने वर्ग करा तो हमें क्या बन गया, टू एक्स का होल स्क्वायर। क्लियर। अब मध्य पद क्या होता है, जैसे मान लीजिए इसका हमने a प्लस बी का होल स्क्वायर खोला तो ध्यान दीजिए a square plus two a b plus b square, तो ऐसे हुआ टू एक्स का whole square plus two a, a मतलब क्या हो जाएगा टू एक्स इंटू बी। अब बी क्या होगा, तो अब आपको बी कैसे पता करना पड़ेगा कि मेरा बी क्या होना चाहिए। देखिए बीच वाला पद हमारा सिक्सटीन एक्स है, हम अभी तक फोर एक्स लिख चुके हैं, तो आगे क्या लगा दें कि सिक्सटीन हो जाए फोर। देख लीजिए, मल्टीप्लाई कर लीजिए एक बार, टू टू ज़ा फोर, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। आपने देखा जाए अपने मन से यहाँ फोर लगाया है, क्योंकि फोर का जब वर्ग करेंगे तो ये पूर्ण वर्ग देखिए बन जाएगा। टू का square plus two into a into b. Clear है। अब अपने मन से जब फोर का वर्ग लगाया है तो अपने मन से लगाने का मतलब है कि उतना ही जितना आपने लगाया उतना ही वर्ग आप माइनस कर दोगे, ठीक। और लास्ट पद अब आपका क्या बचा, माइनस नाइन, वो एज इट इज उतार लेंगे, इज इक्वल टू ज़ीरो। तो अब आपने, हम थोड़ा सा आपको समझाने के लिए रेड से अंडरलाइन कर दे रहे हैं ताकि क्लियर हो। आप लोग नहीं करोगे अंडरलाइन, हम कर रहे हैं आपको समझाने के लिए कि यहाँ से यहाँ तक ये पूरा वर्ग बन गया, पूर्ण वर्ग बन गया। पूर्ण वर्ग कैसे बना, कुछ नहीं, आप सिंपल देखिए फोर एक्स स्क्वायर है, इसका वर्ग कर लीजिए टू एक्स स्क्वायर, ठीक। अब बीच वाला पद क्या होता है, टू ए बी, टू ए बी कैसे आएगा? टू इंटू ए ए हमें पता ही चल गया टू एक्स इंटू बी कैसे आएगा, चूँकि मध्य पद सिक्सटीन है तो सिक्सटीन में आ, कम पड़ रहा है फोर, तो इंटू फोर कर लिया। अब बट ऑब्वियस है नेक्स्ट पद फोर स्क्वायर ही होगा, क्योंकि ए का वर्ग और जो बी का वर्ग होता है उसी से बीच में मिलता है two into A into B. ठीक, अब हमने देखा जाए तो अपने मन से फोर स्क्वायर लगाया है, क्योंकि देखिए फोर एक्स स्क्वायर अपने प्लेस पर है, सिक्सटीन एक्स अपने प्लेस पर है, यही तो चीज़ लगाई। तो जो अपने मन से लगाते हैं यदि प्लस करेंगे तो माइनस कर देंगे, जस्ट हाथ के हाथ यदि माइनस करेंगे तो प्लस कर देंगे, तो ये तो इक्वल हो गया। अब ये minus nine as it is उतर गया। अब ये पूरा जितना अंडरलाइन हमने रेड से किया है ये पूरा का पूरा बन गया टू एक्स प्लस फोर का होल स्क्वायर। ठीक है, जैसे ये देखो पूरा A square plus two A B plus B square का मतलब क्या हो गया, A plus B whole square minus four का स्क्वायर कितना होता है sixteen minus nine is equal to zero. Clear. Next step क्या हो जाएगी, two x plus four square minus twenty five, minus minus हमेशा प्लस हो जाता है बट चिन्ह किसका रहता है माइनस का, is equal to zero. So two x two x plus four whole square is equal to twenty five, minus का ट्वेंटी फाइव जो ट्रांसफर होगा यानी राइट हैंड साइड जाएगा तो प्लस का हो जाएगा। Two x plus four is equal to under root twenty five. क्यों? क्योंकि जब हम यहाँ से वर्ग हटाएंगे तो यहाँ पर चेंज हो जाएगा वो अंडर रूट के साइन में। Two x plus four is equal to plus minus five, क्योंकि अंडर रूट ट्वेंटी फाइव का जो वैल्यू होती है वो फाइव होती है। अब यहाँ बच्चे कहेंगे प्लस माइनस क्यों लिखा, <coughs> क्योंकि माइनस का माइनस फाइव का वर्ग भी ट्वेंटी फाइव आएगा और प्लस फाइव का भी वर्ग ट्वेंटी फाइव आएगा, इसलिए लिखते हैं। सो ये हो जाएगा हमारा, एक बार हम प्लस लेके चलेंगे एक बार माइनस लेके चलेंगे, तो यहाँ लिख देंगे जब two x plus four is equal to five हो तो two x is equal to five minus four, two x is equal to one and x is equal to one upon two. तो पहली वैल्यू हमारी क्या निकल गया या पहला मूल हमारा क्या निकल गया, x is equal to one upon two. हम एक बार तब लेके चलेंगे जब हमारा यदि माइनस आता तो, तो two x plus four is equal to minus five, two x is equal to minus five minus four, two x is equal to minus nine, x is equal to minus nine upon two. तो इस तरीके से x के हमारे दो मूल निकल गए, पहला हमारा निकला वन अपॉन टू और दूसरा हमारा निकला माइनस नाइन अपॉन टू। तो इस प्रकार से हम किसी भी दी गई द्विघात समीकरण के मूल पूर्ण वर्ग बनाकर निकाल सकते हैं।
सवाल इस तरीके से दे दिया जाए जो कि देखने से लगे अरे ये तो कहीं द्विघात समीकरण है ही नहीं। कैसा सवाल, x minus one upon x is equal to three. आपको देखने से किसी भी एंगल से ये नहीं लग रहा कि ये द्विघात समीकरण है, लेकिन आप इसे थोड़ा सॉल्व करेंगे क्योंकि एक फ्रैक्शन के फॉर्म में तो एलसीएम लेंगे तो इसका x हो जाएगा। So x square minus one is equal to three, x को क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हो जाएगा x square minus one is equal to three x. अब थ्री एक्स चूंकि पूरी द्विघात समीकरण बनानी है तो थ्री एक्स को इस तरह पक्षांतर कर लेंगे, x square minus three x minus one is equal to zero. तो यह एक द्विघात समीकरण बन गई था हमारा इस तरीके से, बना हमारा इस तरीके से। अब वही पहले की तरह चूंकि कहा गया है पूर्ण वर्ग के द्वारा हल कीजिए, तो पूर्ण वर्ग के द्वारा हल कीजिए तो मतलब पूर्ण वर्ग के द्वारा हल कीजिए। कुछ नहीं, एक्स स्क्वायर मतलब एक्स स्क्वायर है ही। अभी हमने क्या कहा था, या तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर बनेगा या ए माइनस बी का होल स्क्वायर बनेगा। इस समीकरण को देख के बिल्कुल आसानी से पता चल रहा है कि ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर के फॉर्म में ही बनेगा। क्यों? क्योंकि जो मध्य पद है वो माइनस है, ठीक है। एक्स स्क्वायर हो गया यानी ए स्क्वायर हो गया। अब now minus two A B, तो टू इंटू ए, ए के प्लेस पे हो गया एक्स। अब बी के प्लेस पे क्या आएगा? तो देखिए हमेशा जोड़ तोड़ वही करते हैं, जैसे कि कहना चाहिए ना कि जितना आपने बोलना उतना ही बस मतलब लिखना भी है। थ्री एक्स होना चाहिए, तो देखा जाए थ्री एक्स तो तभी आएगा ना जब इस टू को हटाए। सो हम मल्टीप्लाई कर देंगे थ्री अपॉन टू से। देखिए ना टू से टू कैंसिल हो गया, ऑटोमेटिकली थ्री एक्स आ गया ना। वो वाली जो एक, हम लोग एक मुहावरा बोलते हैं ना कि सांप भी मार दो और लाठी भी ना टूटे, तो ये सांप मार चुके हम लोग, लाठी भी नहीं टूटी हमारी। सो, अब देखो बी के प्लेस पर क्या है, थ्री अपॉन टू, तो ये थ्री अपॉन टू का होल स्क्वायर हो गया। क्लियर। अब अपने मन से हमने थ्री अपॉन टू लिखा, हाथ के हाथ आप अपने मन से माइनस थ्री अपॉन टू का होल स्क्वायर माइनस कर दीजिए, माइनस वन अपनी प्लेस पे ही रहेगा, वो चेंज नहीं होगा, is equal to zero. हमने अंडरलाइन रेड पेन से करी दी कि ये पूरा का पूरा बन गया x minus three upon two का होल स्क्वायर। देखिए ना, x square plus three upon two square minus two into x into three upon two. Clear. Three upon two का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा, nine upon four minus one, x minus three upon two whole square minus common ले लीजिए और फ्रैक्शन के अकॉर्डिंग इसको एलसीएम लीजिए तो nine plus four upon four हो जाएगा। नाइन में फोर ऐड किया thirteen upon four, x minus two whole square minus thirteen upon four, जब पक्षांतर होके इधर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा। अब आप स्क्वायर हटा दोगे तो राइट हैंड साइड क्या लग जाएगा, अंडर रूट। थर्टीन का अंडर रूट नहीं, मतलब नहीं निकाल पाएंगे तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा, under root thirteen upon two.
इससे पहले भी बताया कि जब हम किसी भी संख्या का प्लस वाली संख्या का, धन या धन वाली संख्या का हम लोग वर्ग निकालेंगे तो भी उसका वर्गमूल पॉजिटिव आता है और ऋण वाली संख्या का हम यदि वर्ग निकालेंगे तो उसका भी वर्गमूल क्या आएगा, हमारा पॉजिटिव ही आएगा। So x is equal to, अब एक बार देखिए इस चीज़ को भी देख लेते हैं। जब आप किसी भी आ, संख्या का वो निकालते हैं तो x is equal to plus minus under root thirteen upon two and three upon two, ठीक। अब एक बार प्लस में ले लीजिए तो प्लस में लेंगे तो क्या हो जाएगा, under root thirteen upon two plus three upon two, ठीक। तो x is equal to चूंकि टू टू सेम है तो हमारा एलसीएम टू हो जाएगा, इसी को हम लिख सकते हैं थर्टीन प्लस थ्री। एक बार हमने माइनस करके कर लिया जब, तो ये हो जाएगा सेम नंबर वही रहेंगे, thirteen under root thirteen minus three upon two. तो इस तरीके से हमारे x के दो मूल निकल गए, thirteen under root thirteen plus three upon two और दूसरा निकल गया under root thirteen minus three upon two. तो बच्चों इस तरीके से एक ये आपका सवाल निकल आया, जो कि हमने क्या था, क्यों खास तौर से इसे बताना चाहा कि दिखने में ये किसी भी एंगल से द्विघात समीकरण नहीं लगी, लेकिन जब सॉल्व किया तो द्विघात समीकरण हो गई और सेम वही मेथड से हमने वर्ग बना करके सॉल्व करते चले गए। क्लियर? बच्चे कहेंगे कि ठीक है ये तो समझ में आ गया, मान लीजिए कुछ इस तरीके से आ जाए कि किसी का रूट ही ना निकले या किसी का वर्ग ही ना निकले तो क्या होगा। तो हमने इसीलिए एक सवाल इस तरीके से भी किया है जो आपके सामने है। सवाल लिया हमने four x plus three x plus four x square plus three x plus five is equal to zero. Same वही तरीका है कि दिख ही रहा है कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर बनेगा तो हमारा चेंज होना चाहिए a square plus two a b plus b square में। तो हमने फोर एक्स का स्क्वायर किया तो क्या बन गया, टू एक्स का whole square plus two a b यानी two into two x into, अब देखिए सेम चीज़ है क्योंकि मध्य पद हमारा थ्री एक्स है तो थ्री एक्स ही रहना चाहिए, ठीक। तो कैसे रहेगा थ्री एक्स, जब हम ये टू टू ज़ा फोर फोर हटा दें तो क्या करेंगे, थ्री लगा लिया अपने मन से और अपॉन फोर कर दिया, तो एक तरीके से हमने थ्री अपॉन फोर का वर्ग बना लिया अपने मन से। जैसे ही प्लस किया थ्री अपॉन फोर, जस्ट आपने हाथ के हाथ माइनस कर दिया three upon four square, plus five plus five अपनी जगह रहेगा is equal to zero. तो यहाँ से लेकर पूरा यहाँ तक ये बन गया टू एक्स प्लस थ्री का होल स्क्वायर।
देखो ना, A square plus two A B plus B square, ठीक है ना? तो वही two x plus three upon four का होल स्क्वायर बन गया। Now three three से नाइन और फोर का वर्ग सिक्सटीन, तो minus nine upon sixteen plus five is equal to zero. आप माइनस साइन कॉमन ले लो तो आपका बन जाएगा, सॉरी आपको ये एलसीएम ले लो तो सिक्सटीन को इस तरीके से सॉल्व करेंगे तो minus nine plus eighty upon sixteen seventy one upon sixteen आ जाएगा। तो इस तरीके से जब हम करेंगे two x plus three upon four का whole square is equal to minus seventy one upon sixteen, क्योंकि प्लस की जब संख्या राइट हैंड साइड में पक्षांतर होगी तो माइनस में होगी। संख्या आई माइनस में, अब प्लस में नहीं आई माइनस में आई, जो कि क्या हो गई, जीरो से छोटी हो गई, यानी भाई जीरो से छोटी संख्याएँ तो माइनस की संख्याएँ होंगी। तो जब जीरो से कोई चीज़ छोटी हो गई तो वो मतलब है कि उसके मूल वास्तविक होंगे ही नहीं। तो जब किसी के मूल वास्तविक होंगे ही नहीं तो उसको निकालना क्या होगा, मुश्किल होगा। तो इस तरीके के सवाल भी कभी-कभी आ जाते हैं। देखने में तो बड़ा अच्छा सा लग रहा था कि शायद ये हमसे बहुत जल्दी बन जाएगा, लेकिन जब हमने इसको सॉल्व किया और करते ही पता चला कि चूंकि ये तो ऋणात्मक एक संख्या आ गई तो इसका मतलब इसके वास्तविक मान नहीं होंगे, तो ये समीकरण को संतुष्ट भी नहीं करेगा। और इस प्रकार हम कह सकते हैं कि दिए गए समीकरण के कोई भी वास्तविक मूल नहीं होंगे। ठीक है, तो यही फिर इसका फाइनल आंसर आ जाएगा। तो इस तरीके से हमने तीन अलग-अलग आपके सामने सवाल रखे। तो स्टूडेंट्स, जहाँ तक मुझे उम्मीद लगती है कि आपको अच्छे से समझ आया होगा। इसी के बेसिस पे आप एक्सरसाइज स्टार्ट करिएगा। यदि कोई प्रॉब्लम होती तो आप व्हाट्सएप पे पूछ लीजिएगा। तो बच्चों नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर हम जल्दी से मिलते हैं, तब तक के लिए okay bye, tata, thank you बच्चों।